इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं HDFC life का टर्म इंश्योरेंस का रिव्यू करने वाला हूँ। जी हाँ, तो रिसेंटली भाई पॉलिसी बाजार से एक करोड़ की मैंने पॉलिसी बाई की है। वैसे मेरे पास पहले से आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल की चल रही थी, लेकिन मैंने अपना कवरेज और एक्सटेंड अप कर लिया है। तो HDFC life का भाई कंपैरिजन करेंगे आईसीआईसीआई के साथ, मैक्स लाइफ के साथ, टाटा के साथ में और जितने भी अदर प्लेयर्स हैं उनके साथ में। क्या इस पॉलिसी के अंदर प्रो है, क्या कौन से, कितने टाइप के टर्म प्लान आपको ऑफर करता है और क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए जब भी, भी कभी आप टर्म प्लान को लेने की सोच रहे हैं। तो, तो ये भाई सारी जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, तो प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा, जितना भी कंपैरिजन करूँगा सारी लिंक्स जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। पहले देखिए, अगर HDFC के टर्म प्लान के बारे में बात करें तो जिन लोगों को भी पहले तो टर्म इंश्योरेंस नहीं पता, क्योंकि कई लोग जो है HDFC के जो यूलिप प्लान्स वगैरह होते हैं वो भी खरीद लेते हैं और वो सोचते हैं कि मैंने टर्म प्लान लिया हुआ है। तो देखिए, टर्म प्लान के अंदर सिंपली क्या होता है, आप एक फिक्स प्रीमियम यहाँ पे पे करते हैं। एग्जाम्पल देना चाहूँगा, मेरी एज जो है थर्टी है, मान लीजिए मैं साल का ग्यारह हज़ार रुपये पे करता हूँ और जब तक मैं रिटायर्ड नहीं हो जाता, यानी जो सिक्सटी की जो एज होती है तब तक मेरे को वो प्रीमियम पे करना है। हर साल आपका प्रीमियम फिक्स रहता है और बीच में अगर यहाँ पे कभी भी कुछ हो जाता है, जैसे डेथ वगैरह हो जाती है, तो फैमिली को सीधा एक करोड़ रुपए का लमसम अमाउंट मिल जाता है। अगर डेथ नहीं होती, अगर आप सर्वाइव कर जाते तो जो आप प्रीमियम भर रहे हैं वो आपको वापस नहीं मिलता। वो अलग बात है, आजकल एक फीचर लॉन्च किया गया है जीरो कॉस्ट टर्म प्लान के नाम से, वहाँ पे आपको ये पैसा वापस भी मिल जाता है। तो देखो, अगर मैं HDFC की बात करूँ तो मोस्टली ये दो टाइप के आपको टर्म प्लान ऑफर करता है। एक इसका नाम है click to protect super plan करके और एक नाम है क्लिक टू प्रोटेक्ट लाइफ करके। लाइफ वाला जो ओल्ड प्लान है और जो सुपर करके वो न्यू प्लान है और काफ़ी अच्छा भी है। तो देखो, HDFC के प्लान्स को कंपेयर करने के लिए वैसे तो आप इसकी वेबसाइट के थ्रू भी कंपैरिजन कर सकते हो, लेकिन मैं और अदर ब्रांड्स को भी इसके साथ में कंपैरिजन करना चाहूँगा, तो इसलिए यहाँ पे मैं पॉलिसी बाजार की वेबसाइट का हेल्प लेने वाला हूँ। आपको सीधा मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। तो भाई स्क्रीन के सामने देख सकते हो, यहाँ पे मैंने कुछ फैक्टर्स डाले, जैसे कि मैं एक करोड़ का प्लान लेना चाहता हूँ और अपने आप को सिक्सटी तक कवर करना चाहता हूँ। मेरी एज राइट now अभी थर्टी है और नॉन स्मोकर हो। तो आप स्क्रीन के सामने देख सकते हो, मोस्टली सभी के प्लान्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। अब देखिए, HDFC अगर मैं लाइफ की यहाँ पे बात करूँ तो जैसे बताया था, क्लिक टू जो प्रोटेक्ट सुपर प्लान है, इनका नया प्लान है और काफ़ी अच्छा भी है। अगर मैं क्लेम के सेटलमेंट वाइज रेशियो बात करूं तो आईसीआईसीआई का 99.2% है, HDFC का भी अगर आप देखेंगे तो 99.5% है। प्लस इसमें अगर आप कंपैरिजन भी करेंगे 2019, 20, 20, 21, 21, 22 से, तो आप देख सकते हैं डेफिनेटली 23-24 के अंदर इसने काफ़ी अच्छा खासा क्लेम सेटलमेंट रेशियो जो है यहाँ पे अचीव किया हुआ है। प्लस पॉलिसी बाजार पे आपको ये भी बता देता है कि total number of the claims कितने यहाँ पे जो है यहाँ पे बेसिकली रेज हो रखे। तो आप देख सकते हैं 22-23 के अंदर 17,000 से भी ज़्यादा क्लेम जो है यहाँ पे रेज हो रखे हैं। प्लस कितना अमाउंट यहाँ पे HDFC ने यहाँ पे पे आउट कर रखा है तो वो भी यहाँ पे आपको दिखा देगा। तो डेफिनेटली अगर आप टॉप तीन प्लान्स के अंदर देखेंगे तो आपको आईसीआईसीआई का प्रूडेंशियल का आई प्रोटेक्ट, HDFC life का क्लिक टू प्रोटेक्ट हो गया और मैक्स लाइफ का स्मार्ट सिक्योर प्लस ऑफर यहाँ पे दिखाई देगा। अब पहले हम लोग प्योर टर्म इंश्योरेंस की यहाँ पे बात कर लेते हैं, जहाँ पे आपको वापस कोई भी प्रीमियम जो है नहीं मिलने वाला अगर आप सर्वाइव कर जाते हैं। तो स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं HDFC लाइफ में मेरे को यहाँ पे thirteen thousand four double nine pay करना पड़ रहा है। आईसीआईसीआई में थोड़ा सा कम है, मैक्स लाइफ में बिल्कुल कम है। लेकिन यहाँ पे आपको दो फ्री एड ऑन्स देखने को मिल जाते हैं जो अदर पॉलिसीज़ के अंदर पेड रहते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं early pay out on the terminal illness. जी हाँ, इसका मतलब क्या है तो देखिए टर्मिनल इलनेस के अंदर क्या होता है, बेसिकली अगर आपको कोई ऐसी बीमारी हो जाती है जहाँ पे डॉक्टर आपको लिख करके दे सकता है सिंपली कि आपके पास में इतना वक्त बचा है, तो होता क्या है, आपने जितना भी कवर ले रखा है, जैसे अगर आपने 1 करोड़ का कवर ले रखा है तो वो आपको डेथ की जगह भाई पहले आपकी फैमिली को पे आउट हो जाता है, ताकि आपकी जो बीमारी के खर्चे वगैरह वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे जो है उसके बेनिफिट उठा सको। इसके अलावा भाई इसके अंदर आपको एक और एक्स्ट्रा फीचर देखने को मिलता है जो किसी और पॉलिसी में देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप चाहो तो मैच्योरिटी के टाइम पे आप अपनी पॉलिसी को एक्स्ट्रा प्रीमियम पे करके एक्सटेंड भी करा सकते हो। जैसे मेरे को लगता है कि 60 तक मेरा यहाँ पे मैच्योरिटी पीरियड है, लेकिन उस टाइम पे मेरे को लगता है कि अभी मैं रिटायर्ड नहीं हुआ हूँ, मेरे को 5 साल और एक्सटेंड करना है, तो मैं एक्स्ट्रा प्रीमियम दे करके अपनी पॉलिसी को एक्सटेंड भी करवा सकता हूँ। इसके अलावा यहाँ पे जो प्रीमियम आपको अगर वापस नहीं मिलता है तो यहाँ पे HDFC लाइफ आपको एक जो है स्मार्ट एग्जिट का ऑप्शन भी प्रोवाइड करता है, लेकिन ये सिर्फ उन्हीं को करे, कवर करेगा जो ज़्यादा यहाँ पे कवरेज लेना चाहते हैं। जैसे स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं, यहाँ पे प्लान्स के सामने आपको जीरो कॉस्ट प्लान दिखाने वाला है। तो आपको क्या करना है, आपका जो कवरेज है, जैसे एग्जांपल के लिए मान लीजिए मैं 70 तक अपना कवरेज लेना चाहता हूं, तो अब आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं HDFC लाइफ के अंदर मेरे को सिर्फ पंद्रह हज़ार आठ सौ तिरसठ रुपये यहाँ पे पे करने पड़ रहे हैं, जबकि ICICI के अंदर यही अमाउंट ज़्यादा है। अब इसका बेनिफिट क्या मिलता है, यहाँ पे HDFC लाइफ आपको ये बोलता है कि अगर आप अपने आप को 66 प्लस या 70 तक आप यहाँ पे सिंपली कवर करते हैं और आप जब भी प्रीमियम पे कर रहे हैं तो आपके पास में एक स्मार्ट एग्जिट का ऑप्शन रहेगा। तो इस ऑप्शन में आपके पास ये ऑप्शन रहेगा कि जैसे आपकी एज जो है 61 या 65 के बीच में यहाँ पे पहुंचती है और आपने कवर कर रखा है अपने आप को 70 तक, तो आपके पास में ये ऑप्शन रहेगा कि आपको लगता है कि आपकी सारी लाइबिलिटीज़ खत्म हो चुकी है, बच्चे डिपेंडेंट बन चुके हैं, तो आप अपनी पॉलिसी को सरेंडर करवा सकते हो मैच्योरिटी के पहले, और जितना भी पैसा आपने पे कर रखा है उसमें से जीएसटी लेस कर दो, जितना भी प्रीमियम आपने पे कर रखा है वो सारा प्रीमियम जो है कंपनी आपको वापस प्रोवाइड कर देती है। तो ये एक स्मार्ट एग्जिट का ऑप्शन होता है जो नॉर्मली आजकल जितनी भी लीडिंग टर्म इंश्योरेंस कंपनी है सभी आपको प्रोवाइड करती है, लेकिन ये आपको तभी मिलेगा जब आप अपने आप को 65 प्लस यहाँ पे कवर करते हैं। इसके अलावा HDFC के क्लिक टू प्रोटेक्ट सुपर के अंदर आपको 2 से 3 और अच्छे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपकी अभी राइट now शादी नहीं हो रखी है तो बेसिकली ये आपको जो है ऑप्शन प्रोवाइड करता है कि लेट सपोज अभी आपने 1 करोड़ का कवरेज ले रखा है तो फर्स्ट मैरिज के ऊपर आप अपना 50% से यहाँ पे इंक्रीज कर सकते हैं। जब आपका फर्स्ट चाइल्ड यहाँ पे होगा, उसका बर्थ होगा, तो उस टाइम पे भी आप 25% से अपना कवर जो है इंक्रीज कर सकते हैं। यानी आपकी लाइफ के अंदर जो जो मूवमेंट्स आते रहेंगे उसके अकॉर्डिंग आप अपना जो कवर होता है वो यहाँ पे एक्स्ट्रा प्रीमियम पे करके एक्सटेंड करवा सकते हो। इसके अलावा HDFC life और जितनी भी अदर्स कंपनीज है वो आपको एक रिटर्न ऑन प्रीमियम का भी बेसिकली ऑप्शन प्रोवाइड करती है। इसके लिए पॉलिसी बाजार पे आपको इस बॉक्स को यहाँ पे टिक करना है और सिंपली आप देख सकते हैं आप जितना प्रीमियम पे कर रहे थे ऑलमोस्ट उसका डबल हो जाएगा। और अगर आप यहाँ पे सर्वाइव कर जाते हैं, जैसे एक तो स्मार्ट एग्जिट का आपको ऑप्शन प्रोवाइड किया गया है, लेकिन यहाँ पे स्मार्ट एग्जिट की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आप जैसे सर्वाइव कर जाते हैं पॉलिसी आपकी यहाँ पे मैच्योर हो जाती है, तो उसके बाद में आपने जितना प्रीमियम पे किया होता है सर्वाइवल के ऊपर आपको मैच्योरिटी बेनिफिट भी देखने को मिलेगा। जैसे आप स्क्रीन के सामने देख सकते हो, अगर मैं HDFC life के क्लिक टू प्रोटेक्ट की बात करूं, अगर आप सेम 70 साल तक कवर करना चाहते हो तो आपको तीस हज़ार नौ सौ सत्तावन रुपये यहाँ पे पे करने हैं और 70 तक जब आप सर्वाइव कर जाओगे तो आपको 11.85 लाख रुपीस वापस मिल जाएंगे। वहीं पे यहाँ पे इनका एक और प्लान है स्मार्ट प्रोटेक्ट प्लान करके, इसके अंदर आपका प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा हाई रहता है, लेकिन यहाँ पे सर्वाइवल पे आप देख सकते हो ये आपको 4.7 टाइम के अकॉर्डिंग यहाँ पे रिटर्न्स भी प्रोवाइड करता है। लेकिन ये आपको मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि इसके अंदर आपका एंडोमेंट और आपका टर्म प्लान दोनों ही एक तरह से मिक्सर होता है। तो बेसिकली इस टाइप के प्लान को आपको अवॉइड कर, अवॉइड करना चाहिए। अगर आपको लेना ही है या तो प्योर टर्म प्लान लीजिए या सिंपली स्मार्ट एग्जिट ऑप्शन के साथ में आप जा सकते हो। अब भाई ये तो बात हो गई सारी अच्छाइयों की, चलिए इसके थोड़े से कॉन्स भी मैं आपको बताना चाहूँगा। जैसे अगर आप HDFC life के अंदर देखेंगे तो HDFC life के अंदर जो आपको फ्री एड ऑन मिलता है वो सिर्फ टर्मिनल इलनेस का मिलता है on the early pay out. लेकिन मान लीजिए अगर आप वेवर ऑफ प्रीमियम लेना चाहते हैं जो कि एक बहुत ही अच्छा एड ऑन है, जो कि अगर आप ICICI देखेंगे तो आपको एकदम फ्री ऑफ the cost वो प्रोवाइड करता है। वेवर ऑफ प्रीमियम कवर में क्या होता है, मान लीजिए डिसेबिलिटी के कारण या कोई सिचुएशन ऐसी आ गई जहाँ पे आपकी इनकम बंद हो जाती है, तो उस केस में आपकी पॉलिसी जो है चलती रहेगी, आपको प्रीमियम भरने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये ऑप्शन में अगर HDFC life में अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे चौदह सौ सतहत्तर रुपये मेरे को एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे हर साल। तो यहाँ पे इन्होंने पूरा 60 इलनेस के, क्रिटिकल इलनेस के यहाँ पे लिस्ट दे रखी है। अगर उससे अगर आप डायग्नोज होते हैं तो आपको प्रीमियम पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और at the end of the life तक आपकी पॉलिसी यहाँ पे कंटिन्यू रहती है। तो ये फीचर आपको एक्स्ट्रा एड ऑन इसके अंदर कराना पड़ेगा। इसके अलावा भी HDFC life पे बहुत सारे आपको पेड एड ऑन्स देखने को मिलेंगे जो कि नॉर्मली दूसरी कंपनीज भी आपको as a paid add on he provide करती है। जैसे एक्सीडेंटल डेथ पे अगर आप एक्स्ट्रा पे आउट लेना चाहते हैं, 1 करोड़ की पॉलिसी है, 50 लाख आप एक्स्ट्रा पे आउट लेना चाहते हैं तो उस केस में आप ऐड कर सकते हैं, डिसेबिलिटी भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसमें कैंसर का भी प्रोटेक्शन है, वो भी आप ले सकते हैं। लेकिन ये सारे as a paid add on काम करते हैं। मैं आपको जो रिकमेंड करूंगा, अगर आपको राइडर लेना ही है तो 2 राइडर आप यहाँ पे सिंपली कंसिडर कर सकते हो।
अर्ली पे आउट तो आपका टर्मिनल इलनेस के ऊपर होना ही चाहिए, जो कि सारी पॉलिसी आजकल आज आपको जो है फ्री ऑफ the cost देती है। इसके अलावा waiver of premium on critical illness को आप कंसिडर कर सकते हो। HDFC life के अंदर मेरे को एक और बहुत बढ़िया बात लगती है, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे मैं फिल्टर करना चाहता हूँ और यहाँ पे मेरा जो 1 करोड़ का प्लान है, मैं मान लीजिए हर साल प्रीमियम नहीं पे करना चाहता क्योंकि मेरी इनकम स्टेबल नहीं है, तो मैं वन शॉट पे करना चाहता हूँ एक ही बार, एक ही वन टाइम प्रीमियम के अंदर। तो जैसे आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, मैंने पे इन वन गो कर दिया है और जैसे मैं अप्लाई करूँगा अब देखिए प्रीमियम के अंदर कितना डिफरेंस आता है। जैसे आप स्क्रीन के सामने देख सकते हो, जो वन गो का प्रीमियम का कॉन्सेप्ट है, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल केवल आपको मैक्सिमम 50 साल तक यहाँ पे कवर कर सकता है, जबकि HDFC life आप देख रहे हो आपको 85 ईयर्स तक यहाँ पे कवरेज की प्रोटेक्शन ये प्रोवाइड कर सकता है। मैंने अपने आप को 70 तक कवर किया है, तो मेरे को यहाँ पे एक साथ केवल 2.85 लाख रुपीस पे करने हैं और उसके अगेंस्ट में मेरे को 70 साल तक यहाँ पे जब तक मेरी एज नहीं हो जाती मेरे को 1 करोड़ का यहाँ पे प्रोटेक्शन मिल जाता है। तो ये भी काफ़ी अच्छा खासा बेनिफिट उनके लिए जिनकी इनकम स्टेबल नहीं होती है, उनको एक अच्छा खासा बोनस मिला हुआ है और एक तरह से वन टाइम पेमेंट करके वो बेसिकली पॉलिसी लेना चाहते हैं। बस इसमें भी अगर आप रिटर्न और प्रीमियम ऐड करना चाहते हैं तो स्क्रीन के सामने आप देख सकते हो, पहले केवल जो 2.85 लाख रुपीस था, सिर्फ पच्चीस हज़ार रुपये आपका इंक्रीज होगा और जितना भी प्रीमियम आपने पे किया है ऑन the maturity उसमें से जीएसटी हटा के आपको प्रीमियम वापस भी मिल जाता है। तो एज ए वन टाइम अगर आप पे भी करना चाहते हैं वन गो के अंदर, तो डेफिनेटली HDFC life के अंदर आपको प्रीमियम कम देखने को मिलेगा as compare to other policies. इसके अलावा गाइस HDFC life को चूज करने का एक और सबसे बड़ा रीजन ये है कि ICICI और HDFC की सबसे ज़्यादा ब्रांचेस है, मोस्टली सभी सिटीज़ के अंदर अवेलेबल है। प्लस ये 24 क्लेम सेटलमेंट का भी यहाँ पे वादा करते हैं। तो अगर कोई भी ऐसी सिचुएशन हैपन होती है तो डेफिनेटली आपको ब्रांच में यहाँ पे जो है इंटीमेशन देना पड़ता है और 24 आवर्स के अंदर ये सेटलमेंट का यहाँ पे दावा करते हैं। तो गाइस अल्टीमेटली अगर मैं समराइज करना चाहूँ HDFC click to protect super plan को, इसमें अगर आपको यूएसपी पॉइंट देखने हैं as compare to other policies, तो एक तो आप अपनी पॉलिसी को मैच्योरिटी के टाइम पे एक्सटेंड करा सकते हो, प्लस आपकी जो लाइफ की स्टेजेस है उसके अकॉर्डिंग अपना जो कवर है उसको भी आप इंक्रीज कर सकते हो। अर्ली पे आउट का ऑप्शन आपको फ्री ऑफ the cost देखने को मिलता है। रिटर्न और प्रीमियम के अंदर ऑप्शंस के अंदर भी और स्मार्ट एग्जिट ऑप्शन के साथ में भी ये पॉलिसी आपको देखने को मिल जाती है। बाकी गाइस इस पॉलिसी के ऊपर अगर आप 5% का डिस्काउंट लेना चाहते हो तो अगर आप एजेंट के कंपेयर में ऑनलाइन इसको परचेज करोगे तो आपको इनकी ऑफिशियल साइट के ऊपर और पॉलिसी बाजार की साइट के ऊपर दोनों के ऊपर एक्स्ट्रा 5% का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। बस यहाँ पे पॉलिसी बाजार से बाय करने का एक और रीजन ये होता है कि यहाँ पे आपको क्लेम का असिस्टेंस भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आपके फैमिली मेंबर भी कोई भी यहाँ पे पॉलिसी बाजार को इंटीमेट करके यहाँ पे क्लेम असिस्टेंस का फायदा उठा सकते हैं। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. आप लोग के कोई भी अगर डाउट्स है तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.